दोस्तों, कभी कभी हमारी ज़िंदगी के फैसले हमारे माँ बाप को इतने कष्ट में डाल देते हैं कि हम उनकी बद्दुआओं से बच नहीं सकते। आज एक ऐसी ही एक बेटे का वो सच बताने वाली हूँ, जिसे सुनने के बाद ना कभी कभी दुख होता है कि हमने बच्चे पैदा ही क्यों किए और इनकी इतनी अच्छी परवरिश ही क्यों की, जिसकी वजह से आज हमें सब कुछ देखने को मिलता है। वो अंदर से जो माँ बाप का दर्द झलकता है ना, वो बहुत कहते हैं बच्चे को माँ बाप की दुआएं बहुत जल्दी लगती हैं और उससे भी बहुत जल्दी लगती है उनकी बद्दुआएं। मेरे ही पड़ोस में जहाँ पे मैं रहती थी वहाँ पे एक चाची बोलती हूँ उनसे, उनका बेटा है जो 2011 में पुलिस में भर्ती हुआ। वहीं से हमारी जान पहचान होती है, क्योंकि मैं भी उसी विभाग से जुड़ी हूँ, तो वहीं से हमारी पहचान होती। बहुत अच्छा रिश्ता बन जाता है, घर का जैसा ही रिश्ता बन जाता है। वो मुझे बेटी मानती है और उनके 4 बेटे हैं, तो सबसे बड़ा बेटा है, बहुत अच्छी फैमिली की थी वो चाची, लेकिन उनकी जो पारिवारिक स्थिति थी बहुत बाद में जब उनकी शादी, उनके पापा आर्मी वाले थे, जब उनकी शादी हुई तो एक थोड़ा नीचे, थोड़ा गरीबी में हुई। वहीं से उन्होंने बहुत मेहनत करके अपने चारों बच्चों को पढ़ाया। एक लड़का उसको कोचिंग कराई और वो फाइनली पुलिस में भर्ती हो गया 2011 में। भर्ती होने के बाद बंदा कहीं पे, वो गांव में रहती थी चाची, और पढ़ने के लिए उसे वहीं पे, जिस शहर में मैं नाम नहीं लूँगी क्योंकि वो भी मेरा वीडियो देख रहा होगा, वैसे तो समझ ही जाएगा कि मैं उसी की बात बता रही हूँ, जो भी बताती हूँ सच बताती हूँ यहाँ पे। <coughs> तो फाइनली वो रहता है जिस घर में, वो उनके रिश्ते में ताई ताऊ ताई बोलता है उसे। देखिए रिश्ता मुंह से बोलने, चाहे सगा रिश्ता हो कैसा हो, अगर मुंह से हमने जो बोल दे वो वही रिश्ता बन जाता है। ताई कहता है और उनके गांव की कोई महिला थी, उनके घर में रहता है और वहाँ 2-3 इंटर, शायद उनने इंटर की पढ़ाई करने फर्स्ट ईयर में जब वो पढ़ता था वहाँ पे वो लोग रहते थे, वहाँ से वो गांव चली जाती तो इंटर की पढ़ाई के लिए वहाँ रह जाते दो भाई। तो बड़ा वाला भाई है उसका, उसी घर में वो जिनसे ताई बोलता है उनकी बेटी से अफेयर चल जाता है। बहुत लड़ाई झगड़े होते हैं, बहुत मुश्किल होती है। लड़का वहीं रहता था। 2011 में जब वो भर्ती होता है उसके बाद वो जब घर आता है छुट्टी, तो पास में ही घर थोड़ी दूरी में है, अपने घर कम पहले वहाँ जाएगा, 2 दिन वहाँ रहेगा तो एक दिन घर या 1 घंटे के लिए आधे घंटे के लिए जाएगा, फिर वह दिन भर रात भर वहीं पड़ा रहेगा। और स्थिति यह हो गई थी कि वो शादी के लिए इतना जिद कर रहा था कि मेरी शादी वहीं करो, और फाइनली जब जॉब वाला है तो वैसे भी वो माँ बाप की फिर सुनता कौन है, पापा उसके बाहर उस समय सर्विस करते थे, फिलहाल तो पापा घर पे ही बीमार है।
<coughs> तो बंदे ने इतनी जिद करी, उस जिद में हमें भी पढ़ना पड़ा, हमें भी समझाना पड़ा। दोनों तरह का प्रेशर था, लड़का लड़की को पसंद करता था, लड़की इतनी घमंडी थी, घमंडी के आज भी घमंडी। आज उसने, मैं बताऊंगी अभी कि उसने क्या किया शादी के बाद। उस स्थिति यह थी कि अगर वो नहीं शादी करते तो वो खुद अपने मर्जी से कर लेता, जैसे भी करता, मंदिर में करता, जैसे भी करता, वो घर वालों को भी पूछने वाला नहीं था, क्योंकि वही एक कमाने वाला था घर का सदस्य। फाइनली हमने भी बोला उनको, लड़ाई झगड़ा या बच्चा कुछ गलत कर ले, अगर वो पसंद करते हैं एक दूसरे को, आप शादी कर दो। और हमें भी पता था लड़की इतनी घमंडी और इस तरीके की है, लेकिन मजबूरी थी, तो माँ दिल से तो अंदर से खुश नहीं थी, और लेकिन फिर भी उन्हें फाइनली उनकी शादी करनी पड़ी। शादी के बाद कुछ समय वो रही मायके में, एक ससुराल में, 1 महीने, 2 महीने, 3 महीने, फिर उसके बाद वो चली गई अपने हस्बैंड के साथ। फिर अब आती है तो 2-2 3-3 महीने, 6-6 महीने अपने मायके में रहती है। वहाँ से वो अपने मतलब सास ससुर ननद देवर से मिलने नहीं आती है कभी। मतलब बीच में एक मैंने और वीडियो डाला था पहले, मतलब बीच में उन्होंने अपनी सास पे आरोप लगा दिया था कि इन्होंने ऐसा जादू टोना कर दिया मेरे ऊपर कि मेरे को, उसके बाद क्या उस लड़की को एक बार पीलिया हो गया और उसका इलाज करा, एक बार वो फर्श से वहीं फिसल के उसका पैर फ्रैक्चर हो गया। कई बार मतलब उसको ऐसी बीमारियां हो गई, एक के बाद एक, एक के बाद एक, दवाइयों से जाता ही नहीं। कभी वो कहते कि इसकी पूजा पाठ देनी से भूत प्रेत लग गया, कभी कहते इससे किसी ने कुछ कर दिया बीच में, तो ये दिक्कत आई। उस लड़की ने जब सास मिलने <coughs> वो बीमार हुई, मायके में ही थी, ससुराल आती नहीं थी पहले तो, बहू बीमार हो, दुखी हो, कैसी हो, ससुराल अमीर हो या गरीब हो, हर बहू को अपने घर में रहना चाहिए, ना कि मायके में पड़े रहना चाहिए। वो मायके में पड़ी रहती थी। उसके बाद जब बेटे ने माँ को फ़ोन किया कि तुम देखने नहीं जा रही, तो माँ बेचारी भागी भागी गई बहू को देखते, माँ अंदर भी नहीं पहुंची, बहू ने दरवाजे से ही लड़ना शुरू कर दिया कि तुमने मेरे लिए जादू टोना कराया है, तुमने मेरे लिए ये चीज़ें कराई, इसलिए मैं बीमार हूँ और मुझे तुमने मुझे मारने की कोशिश करी। और माँ रोती हुई घर आ जाती है। माँ का फ़ोन मुझे आता है क्योंकि वो माता की चौकी में आती थी, तो मुझसे जानना चाहती थी क्या है क्या नहीं। मैंने कहा भैया मैं ऐसे पारिवारिक मामलों में नहीं पढ़ती हूँ, क्योंकि पारिवारिक मुद्दे बड़े गंदे होते हैं और जहाँ फैमिली का लड़ाई झगड़ा होता है ना, वहाँ पे दूसरा इंसान खाली पीस जाता है। तो मैंने उन्हें बोला भाई रहने दीजिए, आप जब नहीं आ रही तो आप भी जाना छोड़ दीजिए। मैं कहना चाहती हूँ माँ बाप की जो हाई है ना, बद्दुआएं है ना, वो दिल से निकलती है। वो उसने क्या जादू टोना किया होगा? कोई बच्चे के लिए, बहू के लिए कोई जादू टोना करता? अगर करने ही वाली होती, शादी होने से पहले ऐसा जादू टोना कर देती। अगर दुनिया में, मैं कहती हूँ जादू टोना ऐसा होता है दुनिया में जिससे इंसान बीमार पड़ जाए या उसको कुछ हो जाए या ऐसा कुछ चीज़ें हो जाए जो कर सकता है, तो वो शादी से पहले भी कर सकती थी ताकि उसकी शादी ही नहीं हो। माँ ने ऐसा नहीं किया, मतलब उन्होंने शादी करा दी तो बहू को प्यार से उसका दिल जीतना चाहिए था, उस घर में रहना चाहिए था, उस स्थिति को हैंडल करना चाहिए था। कितने समय रहती हो, <coughs> जितने समय रहती खुश रहती, क्योंकि रहना तो उसे अपने पति के साथ था। अब वो बीमार मायके में पड़ी रहती है, कभी कुछ कभी। मेरा कहने का मतलब ये है कि जब आप इल्ज़ाम लगाते हो सास ससुर पर कि उन्होंने जादू टोना कर दिया, तो दोस्तों माँ बाप हैं, पैदा करते हैं, जब उन्हें दुख होता है ना, दिल दुखता है, तो जादू टोने से भी बहुत खतरनाक होता है। वो बद्दुआएं लग जाती, वही बद्दुआएं आपको कभी सुकून से जीने नहीं देती, किसी न किसी रूप में आपके परेशानी का कारण बन जाएगा। अदर में तो मैं नहीं जानती, लेकिन हमारे उत्तराखंड में कहते हैं माँ बाप की हाय, उसे अहंकार कहते हैं। <coughs> और कई लोग पूजते हैं, माता की चौकी में भी आते, जो आता है निकलता है, बता देती हूँ। एक माता और है बगल में, वो भी बता देती है, लेकिन उनको पूजने के लिए पुजारी लेते हैं। लेकिन मैं कहती हूँ माँ बाप का दिल जीते जी मत दुखाओ, क्योंकि मरने के बाद तो लोग पूजते हैं ना, फिर क्या पूजना है। जब जीते जी जब तुम माँ बाप का दिल दुखी करो, उन्हें बिल्कुल इतना परेशान कर दो, मजबूर हो जाए कि उनकी अंतरात्मा से जो हाई निकल रही है वो आपको लग जाए। एक माँ जब पैदा करने का दर्द झेलती ना, तो वो उस बच्चे को पालने के लिए अपनी पूरी ज़िंदगी लगा देती, लेकिन वही बच्चा जब पैदा होता है माँ बाप को इतना दुखी कर देता है कि उनके अंदर से जो हाई निकलती ना, उससे तो भगवान भी नहीं बच पाता है। कहते ना तुम दुआओं में जितना असर होता है, बद्दुआएं उससे डबल तेजी से असर करती है। तो कभी भी किसी की बद्दुआ, किसी असहाय, मजबूर, बेसहारा ऐसे लोगों की बद्दुआएं नहीं लेनी चाहिए। उससे भी बढ़कर माँ बाप की बद्दुआएं कभी नहीं लेनी चाहिए, क्योंकि माँ बाप की बद्दुआओं में वो ताकत होती है ना कि बड़े बड़े चीज़ों को पिघला देता है। माँ बाप का जो दिल होता है ना, बहुत सॉफ्ट होता है अपने बच्चे के लिए, लेकिन जब दिल से दर्द निकलता ना, वो दर्द झेलने की ताकत किसी में भी नहीं होती। इसलिए ऐसा कभी भी ना करें कि अपने माँ बाप की हाई बद्दुआएं लेके आपको जीना पड़े और ज़िंदगी भर आप परेशानियों का सामना करते रहे हो। लड़का पुलिस में है लेकिन उसके बावजूद परेशान है, क्योंकि बीबी का इलाज कराने में ही रह गया हो। कभी किसी हकीम के पास, कभी किसी वैद्य के पास, कभी किसी दिखाने वाले के पास, जितना कमाता है महीने में वो उसके इलाज में ही लगता है। और मैं कहती हूँ, कहते जादू टोना बीमारी है, कुछ नहीं है, उनकी हाई है। अगर चाहती चलो लव मैरिज कोई बात नहीं, साथ में रहती, उस समय उनका दिल जीतती, प्यार से उन्हें एहसास होता कि चलो हम उस समय नहीं एक्सेप्ट कर रहे थे बहू को, लेकिन अच्छी हमने अच्छा किया जो उसे एक्सेप्ट किया। उसके बावजूद जो उन्होंने रंग दिखाया है <coughs> उसके बाद जो शादी के बाद रंग दिखाया ना, उस रंग ने माँ बाप का दिल छलनी कर दिया। मुझे भी बोला था एक दो बार उन्होंने कि तुमने भी इसमें जिद करी थी कि इसकी शादी होने दो, वरना मैं कभी भी एग्री नहीं होती। तो मैंने बोला अगर आप एग्री नहीं होते तब भी तो उन्हें करना ही था, अब रहने दीजिए, जब नहीं मान रहे हैं तो अपनी तरफ से आप क्यों जा रही है उसके दरवाजे पे, जब आप पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि इसने जादू टोना कर दिया, सास कभी जादू टोना कर दिया। मानती हूँ दुनिया में सब एक जैसे नहीं होते, <coughs> लेकिन वो चाची को मैं जानती हूँ, जब वो हमारे लिए, जब मेरा बेटा एक्सपायर हुआ था, उन्होंने अपने दिन रात एक कर दिए था। 3 दिन 3 रातें वो मेरे साथ रही थी, जबकि कोई भी नहीं था पर आए अनजाने शहर में, मेरे साथ रही, मेरे दर्द में मेरे साथ रही। तो वो चीज़ उनकी बहू के साथ हुआ। और मैंने ये भी देखा था जब उनकी बहू की बेटी हुई थी हॉस्पिटल में, तो उन्होंने दिन रात एक कर दिया था। मानती हूँ सास बहू में कई जगह होता और खटास तब और ज़्यादा बढ़ जाती जब वो पहले से ही वो एक दूसरे को जानते हो और वो रिश्ते के लिए एग्री ना हो, और ये रिश्ते बड़े कड़वे बन जाते हैं जब बाद में एक दूसरे को समझने के बजाय एक दूसरे के अगेंस्ट खड़े हो जाते हैं। तो दोस्तों अगर आपकी भी लाइफ में ऐसा कुछ है, आपके रिश्तेदारी में, आपके जानने वालों में, या आपके आसपास कोई लड़की आपके बेटे को पसंद करती है, तो कभी भी उससे मतलब सामने उससे उसकी बुराई ना करें, और वो लड़की भी अगर किसी को पसंद करती है तो उसकी पेरेंट्स की बुराई ना करे। ये चीज़ें जब शादी से पहले ही हो जाती है ना, तो वो फिर एक मुद्दे बन जाते हैं, पारिवारिक कलह कभी ख़त्म नहीं होता। ये चीज़ मैंने देखी है, ये उन्हीं के परिवार में देखी। लड़का सर्विस वाला भी है और इकलौता कमाने वाला है। आज बहू को लग रहा है कि ये तो मेरा पति है, जितना कमा रहा मुझे देगा। माँ बेचारी को फूटी कौड़ी नहीं मिलती, बाप बीमार है तो थोड़ा उनका इलाज के लिए पापा के उसमें वो जो भी करता होगा दे देता, लेकिन माँ को एक रुपया नहीं देता। लेकिन उस माँ की हाय बद्दुआ कहाँ जाएगी जिसने बच्चे को पैदा करा, जन्म दिया, पाला पोसा, उसे <coughs> पढ़ाया लिखाया, जॉब के लिए तैयार करा, फाइनली लड़का जॉब में लगा। तो एक पराई लड़की, मैं पत्नी है आपकी, सब कुछ है, ठीक है, आपने लव मैरिज करी, उसको मैं गलत वे में नहीं बोल रही हूँ, फिर भी एक वो माँ आपके लिए पराई हो गई जिन्होंने इतना कष्ट भोगा। 4 दिन की पराई लड़की जिससे आपको प्यार हुआ और आप उसके साथ रहे, उसके चक्कर में आपने एक माँ के सारे सपने तार तार कर दिए। वो सपना उसने कितना देखा होगा, कितना खुश हुई थी 2011 में जब वो पुलिस में भर्ती हुआ था, सबसे ज़्यादा खुशी उस माँ को हुई थी। बहुत दुख हुआ जब उनके आंखों में आंसू देखे और रोई, तो मैंने उन्हें बोला आप रोइए मत, क्योंकि जो माँ के दिल आंखों से आंसू आते ना, वो आंखों से नहीं आते, सीधे दिल से आते हैं। और दिल से कोई भी चीज़ निकलती है तो वह जाया नहीं जाती, चाहे वो प्यार हो, चाहे वो आंसू हो, चाहे वो बद्दुआ हो, वो कभी जाया नहीं जाती जो चीज़ दिल से निकलती है। बहुत दुख होता है उन्हें देख के, एक अच्छी सर्विस में होने के बाद लड़का माँ एक एक रुपए के लिए मोहताज होती है ना, वो चीज़ देख के बड़ा दर्द होता है। वो लड़की बहुत गरीब घर की है, कहीं उसकी माँ काम करती है कोठी में, तो आज वो सर्विसमैन लड़के की पत्नी बनकर उनके सर पर राज कर रही है और उस माँ से बोलती है कि ये माँ मेरे लिए जादू टोना कर रही। तो दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बताना ऐसे लोगों के लिए आप क्या कहना चाहोगे, क्योंकि ऐसे बच्चों की मानसिकता खतरनाक होती जा रही है जो हमारे समाज में बच्चों को गलत राह पे ले जा रहे हैं। तो आप लव मैरिज जरूर करिए, मैं उसके खिलाफ नहीं हूँ, लेकिन अगर किसी लड़की को चाहते हो पहले अपने घर में मिलाओ, घर वालों का दिल जीतो, तब जाके उसे घर वाले भी एक्सेप्ट करेंगे। आप तो करते हैं, घर वाले भी एक्सेप्ट करेंगे, वो भी उस रिश्ते को एक्सेप्ट करेगी और कभी ऐसी स्थिति पैदा नहीं आएगी। तो thank you दोस्तों, वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर कमेंट कर देना। डेली सुबह 8 बजे वीडियो बनाती हूँ, उस पर अपना प्यार ज़रूर देना। मैं एक सोशल वर्कर हूँ, समाज के लिए सही दिशा निर्देश लेके आती हूँ, उस पर अपना प्यार आपका बनाए रखें। आपने बहुत सारा सपोर्ट किया, उसके लिए दिल से आपका धन्यवाद। Thank you so much. इस तरह की घटनाओं से बचें, हो सके तो दूसरों को भी सतर्क करें। तहे दिल से आपका धन्यवाद।